दोस्तों, भारत को आज़ाद कराने में बहुत सारे क्रांतिकारियों ने अपना खून बहाया, बहुत सारे क्रांतिकारी जेल गए, उन्होंने अपने प्राणों तक का बलिदान दिया। ऐसे बहुत सारे क्रांतिकारियों की कहानियां हम पढ़ा करते हैं, लेकिन कई ऐसे भी क्रांतिकारी थे जिन्होंने देश को आर्थिक रूप से बहुत बड़ा सहयोग दिया। उन्होंने अपना बहुत सारा पैसा देश को आज़ादी कराने के लिए लगाया, लेकिन उनके बारे में हम कभी नहीं पढ़ा करते हैं। जी हाँ दोस्तों, उनमें से ही एक थे घनश्याम दास बिरला, जिन्होंने भारत की आज़ादी की मुहिम जारी करने के लिए काफ़ी सारा धन का दान किया, बल्कि दलितों को उनका अधिकार दिलाने के लिए भी उन्होंने लड़ाई लड़ी। आज़ादी के बाद Birla Empire को मजबूत बनाते बनाते उन्होंने भारत की इकोनॉमी को भी काफ़ी ज़्यादा मजबूती दिया। आपको बता दूं कि मैं घनश्याम दास बिरला अकेले नहीं थे जिन्होंने Birla Empire को आगे बढ़ाया, बल्कि बिरला परिवार में जन्म लेने वाले हर व्यक्ति ने Birla Empire को आगे बढ़ाने में अपना योगदान जरूर दिया है। और इसीलिए आज के अमीरी के दौर में जहां हम अंबानी की बात करते हैं, लेकिन एक समय ऐसा था जहां पे बिरला का नाम सबसे ऊपर आया करता था। बिरला हमारे देश के सबसे पुराने और सबसे मजबूत बिजनेस एम्पायर में से एक रहा है और इस एम्पायर की कहानी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। आज के इस video में हम Birla Empire के बारे में बात करने जा रहे हैं कि कैसे इसकी शुरुआत हुई और कैसे इसने भारत में अपने आप को स्थापित किया। तो दोस्तों आइए इस video को शुरू करते हैं और डिटेल में हम Birla Empire को एक्सप्लोर करते हैं। दोस्तों, बिरला ग्रुप की कहानी सेठ शोभाराम से स्टार्ट होती है, जो कि राजस्थान के पिलानी में एक छोटे से व्यापारी थे। वो सिर्फ उतना ही कमा पाया करते थे जितने में उनके परिवार का गुजर बसर हो जाया करता था। लेकिन फिर आता है 1840 का समय, जब राजस्थान के इस मारवाड़ी परिवार के पहले बेटे शिव नारायण बिरला का जन्म होता है। शिव नारायण बिरला कुछ नया करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने राजस्थान के पिलानी में ही एक कॉटन ट्रेडिंग की शुरुआत किया, क्योंकि उस दौर में कॉटन की काफी ज्यादा डिमांड थी। ब्रिटिशर्स कॉटन को इंडिया से ब्रिटेन एक्सपोर्ट किया करते थे, लेकिन कॉटन के बिजनेस में उनको कुछ खास फायदा नहीं हो रहा था, इसलिए उन्होंने अफीम के बिजनेस की तरफ जाने का सोचा। उस समय ब्रिटिशर्स भारत के किसानों से सस्ते दाम में अफीम खरीदकर चाइना में ऊंचे दामों पर बेचा करते थे। शिव नारायण बिरला ने जब ये देखा तो उन्होंने कुछ लोगों को इकट्ठा किया और अपना एक ग्रुप बनाया और डायरेक्टली चाइना को अफीम बेचना शुरू कर दिया। लेकिन राजस्थान में कोई भी पोर्ट नहीं था, जिस वजह से उन्हें चाइना एक्सपोर्ट करने के लिए हमेशा मुंबई आना पड़ता था और उन्हें काफी कम मुनाफा होता था। इसलिए अठारह में शिव नारायण बिरला मुंबई शिफ्ट हो जाते हैं, जिसके बाद उन्होंने न सिर्फ अपने अफीम के बिजनेस को बढ़ाया बल्कि एक कॉटन ट्रेडिंग हाउस की भी स्थापना की, जहां वे देश के अलग-अलग हिस्सों से कॉटन मंगा के एक्सपोर्ट कर दिया करते थे। शिवनारायण बिरला की कोई भी संतान नहीं थी, इसलिए उन्होंने एक बच्चे को गोद लिया जिसका नाम उन्होंने बलदेव दास बिरला रखा। साल 1880 में शिवनारायण बिरला ने अपना सारा बिजनेस अपने बेटे बलदेव दास बिरला को सौंप दिया, जिसके बाद बलदेव दास बिरला ने साल 1887 में कोलकाता में अपना पहला बिजनेस सेटअप किया और वहां पे उन्होंने कॉटन ट्रेडिंग मिल की शुरुआत किया। कोलकाता उस समय भारत की राजधानी हुआ करती थी, जिस वजह से कोलकाता का व्यापारिक महत्व काफी ज्यादा होता था। दोस्तों, यहाँ बलदेव दास बिरला के चार बेटे थे, जे डी बिरला यानी जुगल किशोर बिरला, आर डी बिरला यानी रामेश्वर दास बिरला, जी डी बिरला यानी घनश्याम दास बिरला और बी एम बिरला यानी बृजमोहन दास बिरला।
साल 1920 में बलदेव दास बिरला ने अपने पिता की तरह अपना पूरा बिजनेस अपने चारों बेटों में बांट दिया और वो खुद बनारस चले गए, जहां पे उन्होंने अलग-अलग धर्म के कार्य करना शुरू किया और कई सारे जगह पे अपने पैसे दान किए। दोस्तों, अब यहाँ शुरुआत होती है बिरला परिवार के तीसरी पीढ़ी की, जिसमें बलदेव दास बिरला के बड़े बेटे जुगल किशोर बिरला और सबसे छोटे बेटे बृजमोहन बिरला ने मिलकर मसाले और चीनी का बिजनेस करना शुरू कर दिया। जुगल किशोर की भी कोई अपनी संतान नहीं थी, इसलिए उसके बाद उन्होंने अपना पूरा बिजनेस बृजमोहन दास बिरला के बेटे गंगा प्रसाद बिरला को दे दिया। गंगा प्रसाद बिरला ने Hindustan Motors, Orient Paper and Industries, Hyderabad Industries, Evtech और नाइजीरिया इंजीनियरिंग वर्क जैसी बड़ी कंपनियों की स्थापना करी। लेकिन 1981 के वक्त जब उनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा खराब हो गई तो उन्होंने अपने बेटे सी के बिरला मतलब चंद्रकांत दास बिरला को अपना पूरा बिजनेस सौंप दिया। सी के बिरला ने भी लगन से काम किया और अपने पिता के ही बिजनेस को आगे ले गए। और आज आप सभी जानते होंगे ck birla group के नाम पर कई सारी कंपनियां हैं, जिसमें उनके पिता द्वारा establish companies Hindustan Motors, Orient Paper और हिंदुस्तान industries शामिल है। ck birla को भारत के कई सारे सोशल वर्क्स में भी काम करते हुए देखा गया है। कोविड की लड़ाई के लिए ck birla group ने करीब सरकार को 35 करोड़ रुपए का योगदान किया था। ये पिछड़ी जातियों के विकास के लिए भी अपना काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान देते आए हैं, फिर चाहे गरीब बच्चों के लिए स्कूल बनवाना हो या हॉस्पिटल खुलवाना हो, इसमें ck birla ने बढ़ चढ़कर भारत के लिए हिस्सा लिया है। अब आइए बलदेव दास बिरला के दूसरे बेटे मतलब रामेश्वर दास बिरला और तीसरे बेटे घनश्याम दास बिरला की भी बात कर ली जाए। बलदेव दास बिरला के दोनों बेटों ने मिलकर मुंबई में एक जूट मिल की स्थापना किया। हालांकि अपनी मिल शुरू करने के लिए इनको कई सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ा, जिसमें एक बड़ी मुसीबत थी कि विदेशों से मशीनें मंगाना भारत में। लेकिन कोई भी परेशानी घनश्याम दास बिरला को अपने लक्ष्य से आगे बढ़ने से नहीं रोक सकी। दोस्तों, घनश्याम दास बिरला एक दूरदर्शी व्यक्ति थे और उन्होंने अपने जूट का मिल का बिजनेस आसान करने के लिए जब भी कोई विदेश से कोई नई मशीन मंगवाते थे तो उन्हें स्पेयर पार्ट्स के साथ ही मंगवा लिया करते थे। ऐसे में मशीन अगर अचानक से खराब हो जाती थी तो उसको सही करने में ज़्यादा समय नहीं लगा करता था। घनश्याम दास बिरला की सबसे बड़ी खासियत थी कि जब भी वो कोई नया काम किया करते थे तो उसमें वो अपना पूरा डिवोशन, अपना पूरा विश्वास लगा दिया करते थे, जिससे भी कोई भी काम वो आसानी से कर लिया करते थे। जूट के व्यापार करने के दौरान प्रथम विश्व युद्ध शुरू हो गया था, जिसमें जूट के बैग्स का इस्तेमाल सामान को ले जाने के लिए किया जाने लगा। उस समय जूट का इतना ज़्यादा इस्तेमाल कर लिया गया था कि पूरे ब्रिटिश एम्पायर में जूट की कमी हो गई, जिसका पूरा फायदा घनश्याम दास बिरला को मिला और उनका बिजनेस काफी तेजी से आगे बढ़ा। लेकिन आगे जाते जाते घनश्याम दास बिरला और रामेश्वर बिरला दोनों का बिजनेस अलग हो गया। अगर हम तीसरे बेटे रामेश्वर दास बिरला की बात करें तो उनकी दो संतानें थी, गजानन बिरला और माधव प्रसाद बिरला, जिसमें से माधव प्रसाद बिरला की कोई भी संतान नहीं थी, जबकि गजानन बिरला की एक संतान थी जिसका नाम था अशोक वर्धन बिरला। यशोवर्धन दास बिरला की उम्र जब 23 साल थी तो उनके माता पिता का निधन हो गया और उन्हें अकेले ही पूरा बिजनेस एम्पायर संभालना पड़ा। लेकिन वो कभी निराश नहीं हुए और आज भी अपने पिता और दादा के बिजनेस एम्पायर को द यश बिरला ग्रुप नाम से चलाते हैं। और इस ग्रुप में एक दर्जन से ज्यादा कंपनियां हैं, जिसमें Zenith Steel, Birla Power, Birla Lifestyle, और श्लोक इन्फोटेक जैसी बड़ी कंपनियां शामिल हैं। वैसे यश बिरला का कई सारे विवादों में भी नाम रहा है। यश बिरला परिवार के पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें विलफुल डिफॉल्टर यानी जानबूझकर कर्ज नहीं लौटाने वाले व्यक्ति घोषित किया गया है। एक्चुअली इनकी एक कंपनी बिरला सूर्या लिमिटेड, जिन्होंने बैंक से कर्ज लिया था 67 करोड़ रुपए का, वो उन्होंने तय समय पर नहीं चुकाया, जिसके बाद इन्हें डिफॉल्टर घोषित कर दिया गया था। वहीं माधव प्रसाद बिरला की मौत के बाद उनके बिजनेस एमपी बिरला ग्रुप की जिम्मेदारी उनकी वाइफ प्रियंवदा बिरला के हाथों में आ जाती है। फिलहाल प्रियंवदा बिरला आज हमारे बीच में नहीं है, लेकिन उन्हें मरने से पहले एमपी बिरला ग्रुप के को चेयरपर्सन राजेंद्र सिंह लोढ़ा के नाम पे एमपी बिरला ग्रुप की 5000 करोड़ की संपत्ति उन्होंने कर दिया था। हालांकि इसके बारे में बिरला फैमिली को कुछ भी नहीं पता था, इसलिए ये मामला अभी तक कोर्ट में लंबित है। दोस्तों, अब आइए घनश्याम दास बिरला के बारे में और डिटेल में बात करते हैं, जो कि सबसे होनहार व्यक्ति थे बिरला ग्रुप के। साल 1919 में घनश्याम दास बिरला ने उस एम्पायर की नींव रखी जो साल दर साल आगे बढ़ता रहा। जी हाँ, साल 1919 में ही घनश्याम दास बिरला ने 50 लाख की लागत से बिरला ब्रदर लिमिटेड की शुरुआत किया। इस 50 लाख रुपए के लिए घनश्याम दास बिरला ने अपने ससुर एम सोमानी से मदद लिया था। इस शुरुआत के बाद घनश्याम दास बिरला ने ग्वालियर में एक कपड़े मिल की भी शुरुआत किया। कुछ ही समय बाद जीडी बिरला ने दिल्ली में एक पुरानी कपड़ा मिल भी खरीद लिया। इसके बाद 1923-24 में उन्होंने केसोरम कॉटन मिल्स को भी खरीद लिया। 1924 में उन्होंने हिंदुस्तान टाइम्स की भी शुरुआत किया। फिर आया साल 1926 का समय, जब उन्होंने federation of India chambers of commerce and industry FICCI को शुरू किया, जो कि आज काफी ज्यादा फेमस है इंडिया में। इसी साल 1926 में ही वो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए भी चुने गए। घनश्याम दास बिरला सिर्फ एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन ही नहीं थे, वो एक सच्चे देशभक्त भी थे। उन्होंने गांधी जी के साथ कई सारे आंदोलन में भाग भी लिया, जिसमें सविनय अवज्ञा जैसे कई सारे आंदोलन शामिल थे। कहा जाता है घनश्याम दास बिरला गांधी जी और ब्रिटिश एम्पायर के बीच में एक मीडिएटर का भी काम किया करते थे। लंदन में कॉन्फ्रेंस के दौरान फर्स्ट और सेकंड राउंड में भारत का नेतृत्व घनश्याम दास बिरला ने ही किया था। भारत की आज़ादी के दौरान भी पूरी एनर्जी के साथ घनश्याम दास बिरला ने तन, मन और धन से भारत का सहयोग किया। इसीलिए उनके काम को देखते हुए साल 1957 में उन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। साल 1958 में जीडी बिरला ने हिंडाल्को की भी स्थापना किया, जिसमें भारी मात्रा में लोगों को नौकरियां देना शुरू किया उन्होंने। और साल 1964 में उन्होंने Birla institute of technology and sciences की भी स्थापना किया। इसके अलावा उन्होंने कई सारे स्कूल्स बनवाए, कई मंदिरों का भी निर्माण कराया। दोस्तों, ऐसे बहुत सारे काम थे जिसमें जीडी बिरला ने भारत में कई सारी चीजों की शुरुआत किया। बिरला ब्रदर्स का बिजनेस आज textile manufacturing, filmers, cement, chemical, electricity, fertiliser और telecommunications के साथ साथ फाइनेंशियल सर्विसेज में भी इनका बिजनेस है। लेकिन जीडी बिरला कभी अपने आप को एक बिजनेसमैन नहीं माना करते थे। वो हमेशा लोगों की मदद के लिए हमेशा आगे आ जाया करते थे। लेकिन वो कहते हैं ना, हर उगते हुए सूरज का अस्त भी होता है। और साल 1983 में 89 साल की एज में जीडी बिरला जी का निधन हो जाता है। इसके बाद इस पूरे बिजनेस की जिम्मेदारी उनके बेटों के कंधे पे आ गई। दोस्तों, घनश्याम दास बिरला जी ने दो शादी की थी। पहली पत्नी दुर्गा देवी से उनके तीन बेटे लक्ष्मी निवास, सुदर्शन कुमार और सिद्धार्थ हुए, जबकि दूसरी पत्नी महेश्वरी से दो बेटे के के बिरला और बसंत कुमार हुए।
बसंत कुमार बिरला के बड़े बेटे आदित्य विक्रम बिरला की गिनती आज देश के सबसे बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट में से एक होती है। साल 1995 में Aditya Birla के निधन के बाद महज 28 साल की उम्र में Kumar Mangalam Birla ने अपने पिता के कारोबारों की जिम्मेदारी खुद के कंधों पर ले ली। फिलहाल Kumar Mangalam Birla ने अपनी सारी जिम्मेदारी अपने बेटों के कंधों पर अब सौंप दिया है। Kumar Mangalam Birla की बेटी अनन्या श्री बिरला और उनका बेटा आर्यमान बिरला अपने पिता की बिजनेस की इन सारी जिम्मेदारियों को उठा रहे हैं। वैसे आपको बता दें, फोर्ब्स बिलियनियर इंडेक्स के मुताबिक के एम बिरला की कुल नेटवर्थ 14.9 अरब डॉलर है और तकरीबन उन्हें 40 कंपनियों का अधिग्रहण अभी तक किया हुआ है। अगर हम बिरला के अचीवमेंट्स की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में बिरला की ग्रासिम इंडस्ट्रीज कई तरह के प्रोडक्ट बनाती है, लेकिन इसकी शुरुआत एक कपड़ा बनाने वाली कंपनी से हुई थी। आज़ादी के बाद घनश्याम दास बिरला ने मध्य प्रदेश में इसकी नींव रखी थी और आज 75 साल बाद यह छियानवे हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा के रेवेन्यू वाली यह भारत की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है। इसके अलावा यह देश में विस्कस रेयन फाइबर का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। यह 50 से अधिक देशों में अपने प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट किया करता है। ग्रासिम के बाद हिंडाल्को इंडस्ट्रीज Birla Empire की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है। इस कंपनी की स्थापना 1962 में उत्तर प्रदेश के रेणुकूट में हुई थी। ये बॉक्साइट माइनिंग, एल्यूमिना रिफाइनरी से लेकर एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग का काम किया करती है। प्रेजेंट टाइम में हिंडाल्को में 11,000 से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ हैं और ये एक दर्जन से ज़्यादा देशों में अभी तक काम कर रहे हैं। हिंडाल्को की पेरेंट कंपनी नोवेलिस का हेडक्वार्टर अटलांटा जॉर्जिया में है। इसकी एनुअल रेवेन्यू 1.96 ट्रिलियन रुपी है। दोस्तों, बिरला कार्बन इस एम्पायर की सबसे बड़ी कंपनी है जिसकी स्थापना 1978 में हुई थी और आज ये बिरला कार्बन के मैन्युफैक्चरिंग और सप्लाई में वर्ल्ड में नंबर वन पे है। यहाँ जिसे नहीं पता उसे बता दें कि कार्बन ब्लैक का यूज रबड़ बनाने के लिए, इसके साथ ही गाड़ियों के टायर बनाने के लिए यूज किया जाता है। आपकी नॉलेज के लिए बता दें, बिरला कार्बन के पास हर साल 20 मिलियन टन कार्बन ब्लैक का प्रोडक्शन करने की कैपेसिटी है। दोस्तों, Pantaloon, Louis Philippe, Allen Solly और पीटर इंग्लैंड जैसे बड़े ब्रांडों से तो आप परिचित होंगे ही। ये सभी Aditya Birla group के ही अंदर आया करती है। इनके दुनिया भर में 3 करोड़ से ज़्यादा अधिक कस्टमर है और 3000 से ज़्यादा स्टोर है। आपको बता दें, साल 1995 में जब पहली बार Aditya Birla group ने कम्युनिकेशन की दुनिया में अपना कदम रखा और साल 2000 में टाटा सेल्यूलर के साथ मर्जर किया गया, जिसके बाद 2002 में ही आइडिया सेल्यूलर के रूप में भारत के विभिन्न राज्यों में इसका वायरलेस telecommunications नेटवर्क बनाया गया। और फिर आता है साल 2006 का समय जब Aditya Birla group इसका पूरा तरीके से मालिक बन जाता है आइडिया का। काफी समय तक आइडिया अकेले ही बिजनेस कर रहा था, लेकिन जियो के आने के बाद आइडिया और Vodafone में मर्जर हो जाता है साल 2018 में और Vodafone आइडिया देखते ही देखते सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी का मालिक बन गए। Vodafone आइडिया के वर्तमान में करीब 25 करोड़ से ज्यादा कस्टमर है और यह भारत का तीसरा सबसे बड़ा मोबाइल नेटवर्क है और दुनिया का 10वां सबसे बड़ा मोबाइल नेटवर्क की तरह जाना जाता है। दोस्तों, बिरला ग्रुप की शुरुआत तो भारत में हुई थी, लेकिन आज उनका पूरा बिजनेस 36 से ज्यादा देशों में फैला हुआ है। आज बिरला ग्रुप के चेयरमैन Kumar Mangalam Birla हैं, जो 28 साल के हैं। इनकी देखरेख में ही आज बिरला ग्रुप फल फूल रहा है। तो दोस्तों, क्या आपको बिरला ग्रुप के बारे में इतनी सारी इन्फॉर्मेशन कभी पता थी? आप इस video को जरूर लाइक करिएगा, क्योंकि बिरला ग्रुप ने हमारे देश के लिए काफी ज्यादा सहयोग किया है। video अच्छी लगी है तो video को लाइक करिएगा, चैनल को subscribe करिएगा और बेल आइकन भी प्रेस करिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियोस और सारी मिलती रहे बिजनेस रिलेटेड।